तो ये है Gyan Therapy. जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? और मेरा नाम भी है Rakesh. I know I know I know, बहुत बुरा लग रहा है, बट Twitter पे जितने फॉलोअर्स हो आप लोग, मैंने ऐसे मजे लेने के लिए एक ट्वीट कर दिया। मुझे लगा यार गिव अवे थोड़ी कर रहा हूँ कि 500 रीट्वीट हो जाएंगे, लेकिन डेढ़ घंटे के अंदर इतने रीट्वीट कौन करता है यार। मुझे भी आठ साल हो गए थे अपनी शक्ल देखे, कॉलेज टाइम की फोटो ये थी, तो दो ढाई महीने आपको झेलना पड़ेगा, दोबारा से घर की खेती वापस आ जाएगी। <laughs> कोई अनसब्सक्राइब नहीं करेगा। अल्ट्रा के साथ तो मेरी पर्सनालिटी सूट ही नहीं हो रही अभी, अभी तो मैं सस्ता था मीट एंड लाइट लग रहा हूँ। और वापस आ जाते हैं, ये है Mi 11 ultra. मेरे पास कई दिन से है और इसके बारे में मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, काफी कुछ बताऊंगा, गेमिंग सब कुछ एकदम, camera वगैरह। लेकिन ये फोन जब से लॉन्च हुआ India में अभी बाय नहीं किया जा सकता। ये कब होगा कब मिलेगा मुझे नहीं पता, मतलब यूनिट ला नहीं पा रहे ये लोग, तो ये उनका ऑफिशियल लेटर है। Video real life based practical type होगी, लेकिन जो मेन स्पेक्स है ना उसके मामले में इसने मतलब किल कर रखा सच में मार्केट में। लेटेस्ट snapdragon 888 और फाइव जी बैंड भी सिर्फ नाम के नहीं है, थर्टीन फाइव जी बैंड। अब तक की मैक्सिमम सत्रह सौ सेवनटीन हंड्रेड निट्स की Q H D plus one twenty hertz display, latest display protection के साथ, फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ, सिक्सटी सेवन वोल्ट का चार्जर तो है, लेकिन ये वायरलेस चार्जर भी इतना ही सपोर्ट करता है, sixty seven volt. Premium design, amazing इसका साउंड आउटपुट है, जो स्पीकर है, सिरामिक बैक। कैमरे के बारे में तो मैं अभी बात करूंगा साथ में। ये वन पॉइंट वन इंच का डिस्प्ले टैप कर सकते हैं, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की तरह मान लो आप, लेकिन इसको आप पूरा कस्टमाइज का ऑप्शन है, इमेज ऐड करो जो मर्जी, यहाँ पे नोटिफिकेशन कस्टमाइज जो भी करना हो। अब आपने कहते हुए सुना होगा कि इससे हम सेल्फी ले सकते हैं कुछ इस तरीके से, बट नॉर्मली तो आप पोर्ट्रेट सेल्फी लोगे ना, तो यहाँ पर ये नहीं काम करता। चाहे स्टोरेज हो चाहे फिर इसका हैप्टिक एक्सपीरियंस, सब कुछ कमाल का है। लेकिन अगर वहीं बात करें इसके इन हैंड फील की ना, तो ये फ़ोन बहुत ज़्यादा भारी है। शुरू के एक दो दिन बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई थी, ऐसा लगता था थोड़ी देर यूज़ करने के बाद कि भाई कुछ तो दिक्कत है हाथ में, पीछे की तरफ ऐसा लगता है फ़ोन ऐसे गिर जाएगा। बाकी इसका फ़ोन का camera देखो आप, इतना बल्कि बनाता है इसको, लाइक इसको आप ना मतलब अपने हाथ से पकड़ के फ़ोन को घुमा सकते हो, लेकिन ये धीरे धीरे आदत हो जाती है। लेकिन इसका जो इन डिस्प्ले स्कैनर है उसकी पोजीशन परफेक्ट जगह पे है। ये वन ऑफ द फास्टेस्ट नहीं है, बट पोजीशन बहुत अच्छी है। और पूरी की पूरी डिस्प्ले कर्व है, और एक तरफ दो तरफ नहीं, पूरी चारों तरफ। जब आप नया नया फ़ोन लोगे तो कुछ अजीब लगता है, यहाँ से एक कॉर्नर से जो ये मुड़ा हुआ है ना, अब इसको क्योंकि डिस्प्ले को होल्ड करना था तो ये वाला जो फ्रेम है कॉर्नर से मोड़ दिया है। इसके फायदे नुकसान भी, अगर कोने से गिरेगा तो झेल सकता है। दिखने में थोड़ा ना एक दो दिन लगता है कि ऐसे ना गोल गोल सी डिस्प्ले फील होती है, लेकिन जो डिस्प्ले की क्वालिटी है ना वो काफ़ी कमाल की है। और इसकी ब्राइटनेस मैं फुल कर रहा हूँ, फुल एंड फुल, camera पे दोनों एक साथ दिख रहे हैं, अब आप देख लो। तो थोड़ा ना आपको ज़्यादा ही टाइम देना पड़ेगा इसके साथ कंफर्टेबल होने के लिए आपको, क्योंकि बड़े फ़ोन से दिक्कत नहीं है, बड़ा फ़ोन तो ये भी है ठीक है, बट ये कंफर्टेबल फील होता है इसका जो कर्वी शेप है और जो लाइट वेट है। बैटल ग्राउंड बहुत सही चलता है इसमें, स्मूथ सिक्सटी एफ पी एस, यहाँ पर H D R sixty F P S, हाँ अल्ट्रा एच डी पे यहाँ पर आपको आ, मिलेगा वही अल्ट्रा तक, मतलब सिक्सटी एफ पी एस नहीं है, लेकिन इतनी भी सेटिंग की क्या जरूरत है जब यहाँ पर आप एच डी आर हो या फिर स्मूथ पर खेल के देखा गया बहुत ज़्यादा, काफ़ी ना एकदम स्मूथ एक्सपीरियंस है इसका।
याद होगा आपको मैंने ट्रिपल एट के साथ तीन फोन को टेस्ट करके दिखाया था, जहां पे आईकू लेजेंड जो था उसने सबसे कम टेम्परेचर गेन किया था, उसके अंदर कूलिंग चैम्बर वगैरह काफी बड़ा लगा है, वो प्रैक्टिकली काम करता हुआ दिखा। और इसके क्या हाल है, इसके अंदर भी गेमिंग करते हुए यस आपको हीटिंग मिलती है। जैसे कि ऐसे दस मिनट मैंने खेल के देखा ना सेटिंग दिखाने के लिए, तो यहाँ पर थर्टी फोर तक जा चुका है टेम्परेचर इसका, और जो नॉर्मल टेम्परेचर है थर्टी है, क्योंकि यहाँ एसी वाला रूम भी है। तो ये फोन की कमी नहीं है। ट्रिपल एट में जितने फोन टेस्ट किए गए आईकू लेजेंड के अलावा सारे फोन में जल्दी टेम्परेचर गेन करता हुआ दिखता है, यहाँ भी दिखता है। camera यूज करते हुए फील हो जाता है, लेकिन ऐसे कोई मेजर दिक्कत नहीं है। एक टेम्परेचर पे जाने के बाद ऐसा नहीं कि फिफ्टी चला जाएगा, ऐसा नहीं होता। आपके मन में ना MIUI से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे होंगे, तो काफी सही एक्सपीरियंस मिला। मैंने अपना सिम भी लगाया था, अभी निकाल दिया है। ये वाला फोन टेस्ट चल रहा है आजकल। मैंने रिसेंट ऐप सारा क्लियर कर दिया है। ओके, अभी मैं दिखाता हूँ आपको। camera ओपन किया, इंस्टेंट ओपन होता है। इसको स्विच भी करना हो अगर मोड को तो कोई परेशानी नहीं होती। इवन अगर नोटिफिकेशन पैनल हो या फिर ये प्ले स्टोर हो या फिर कोई भी ऐप मतलब ओपन करना हो तो यहाँ पर मुझे कोई भी लैग या फिर ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। और MIUI को तो मैंने पहले भी देखा है, पंद्रह बीस हज़ार के फ़ोन तक जितनी ज़्यादा दिक्कत करता है उतना ही बेटर चलता है महंगे फ़ोन में। तो हाँ, एक दो बार मिल जाते हैं, आम बात है, लेकिन ऐसे कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं मिली। कैमरे की बात करें जिसको DxO वाले भैया ने दे रखा भाई साहब मैक्सिमम स्कोर। याद होगा एक और xiaomi का 108 मेगापिक्सल के साथ जब पहला फोन आया था तब भी DxO वाले ने क्या किया था, मैक्सिमम स्कोर दिया था। तो उस पर तो मैं आ रहा हूँ। बाकी camera मेगापिक्सल आपके सामने काफी ज्यादा, 50 मेगापिक्सल, फिर 48, 48। तो जो 50 मेगापिक्सल का मेन camera है ना, क्या मस्त कलर देता है। मतलब ये xiaomi का तो लगता ही नहीं, फील नहीं होता ये xiaomi का camera है। स्किन कलर देखो आप, अल्ट्रा वाइड फोटो देखो आप, कितनी ज्यादा इसको आप मतलब यूजेबल फोटोज कहूंगा मैं। ह्यूमन फेस देख लो आप अल्ट्रा वाइड एंगल के साथ। इवन मेन कैमरे में जो पोर्ट्रेट मोड है, यहाँ पर अगर मैं इस फोटो को जूम करके दिखाऊं, आप ये बालों को देखो कितना सही से यहाँ पे ब्लर किया हुआ है। इवन सेल्फी में डिटेल की बात करें, मस्त डिटेल है। और 48 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस भी मतलब ऐसी फोटो ले लेता है कि आप यहाँ से बढ़िया काम चला सकते हो 5x पे, क्योंकि ऑप्टिकल जूम होता है ना। उसके बाद अगर जूम की बात करें तो, तो 120x तक जाता है, जो जाहिर सी बात है डिजिटल होता है। और 120x पे हालांकि OIS तो है इसके अंदर टेलीफोटो में और मेन में, लेकिन S21 Ultra 100x पे भी क्या करता था, अपने आप को ज्यादा स्टेबल रखता था, ये नहीं कर पाता उतना स्टेबल। DxO वालों ने कहा कि नंबर वन स्कोर ले रहा है, S21 Ultra हो चाहे iPhone 12 Pro Max हो, सबको पीछे कर दिया। तो मैं शुरू में कह रहा हूँ DxO वगैरह के चक्कर में मत पड़ा करो, ये पता नहीं किस हिसाब से रिजल्ट देते हैं, जस्ट रियल लाइफ में यूजलेस लगता है। अब मेरे पास 12 प्रो मैक्स तो नहीं है, बट iPhone 12 Pro है, और 12 प्रो से मतलब मैं ये फोटो दिखाता हूँ आपको। नॉर्मली वैसे मैं आईफोन और <laughs> एंड्रॉइड के कंपैरिजन नहीं करता भाई, दोनों के यूजर्स अलग है, यूज अलग है, एक्सपीरियंस अलग है, बट यहाँ जरूरी थोड़ा सा हो जाता है DxO वाले भैया की वजह से। पहली फोटो देखो आप, इस फोटो को जूम करके देख लो आप, आईफोन बेटर लाइट कैप्चर करता है। इवन यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये ब्लर कर देता है साइड में Mi 11 ultra। यहाँ पर नुकसान होता है वही ज्यादा मेगापिक्सल की वजह से ना, जो साइड्स है ना वो मतलब ब्लरीनेस हो जाता है उसमें, बाकी फोन में भी देखा गया ये। लेकिन अगर मैं दूर कर देता हूँ इसको तब भी ये आईफोन यहाँ पर क्लियर बेटर है हर मामले में। लेकिन अगर अच्छी लाइट कंडीशन मिलती है, ये वाली फोटो देखो कितना अच्छा यहाँ पर एज डिटेक्शन है Mi 11 ultra का। ये बात तो आपको पता होगी कि डे लाइट में सारे फोन अच्छी फोटोज ले लेते हैं। अगर इनका कंपैरिजन डे लाइट से बेटर मुझे लो लाइट में लगा। ये वाला फोटो देखो आप, ये है नाइट मोड से, दोनों सही लग रहे हैं ना, लेकिन ध्यान से देखो आप, ये ग्रिल्स पे डिटेल देखो। इवन ये पोर्ट्रेट मोड देखो, यहाँ पर शेडो पार्ट को ज़्यादा डार्क कर दिया है Mi 11 ultra ने। और ये चीज़ मुझे सत्तर हज़ार रुपये देने के हिसाब से, जैसे मैंने S twenty one ultra वगैरह यूज़ किया हुआ, अभी तो नहीं है मेरे पास, नहीं तो वो भी दिखाता। वैसे नाइन प्रो तो डेढ़ साल पुराने फ्लैगशिप को बीट नहीं कर पाया था। बट अगर मैं एंड्रॉइड की बात करूँ तो अभी की डेट में जो फ़ोन है एस ट्वेंटी वन अल्ट्रा के बाद अगर मुझे किसी को कैमरा में पिक करना हो तो वो Mi 11 ultra है। तो आप तो कोई एक फ़ोन बाय करोगे तो अल्ट्रा आपको काफ़ी कमाल का कैमरा रिजल्ट देगा। और डीएक्सो मार्क की बात करें तो तो प्राइस के अकॉर्डिंग सच में बहुत अच्छा काम किया। लेकिन क्या जैसे कुछ मैंने टाइटल देखे थे कुछ ऐसे मस्त मस्त कि Mi 11 ultra killed Samsung, so ये टाइटल नहीं लागू होता इस फ़ोन के साथ। मैं यहाँ पर कोई फ़ैन बॉय की तरह नहीं बोल रहा हूँ, बहुत चीज़ें जज की जाती है जब हम आपको फ़ोन रिकमेंड करते हैं, क्योंकि जब इतना पैसा खर्चा जाता है तो यूआई, अभी आप फ़ोन में लॉन्चर लगा के तो नहीं घूमोगे ना, तो वो एक जो ब्रांडिंग है, तो ये एक ना अलग लेवल का आ, मतलब डिसीजन है जो आपको खुद लेना पड़ेगा इस फ़ोन के लिए अगर India में जब भी आता है। अल्ट्रा तो नहीं है मेरे पास, नहीं तो मैं उसका कंपैरिजन करके भी दिखा देता। वो एक अलग लेवल का फील देता है, ये एक अलग लेवल का फील देता है और ये एक अलग लेवल का फील देता है। सबकी अपनी वैल्यू है। तो कुछ ऐसा सा था मेरा इस भारी भरकम Mi 11 ultra के साथ एक्सपीरियंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।